Hello everybody, CareerRide Hindi पर एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अपने आज के इस वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने जा रहे हैं और ये टॉपिक है कि क्या हमें अपने बिजनेस को जब स्टार्ट करना है उस समय हमें अपने Family members के साथ अपने बिजनेस को स्टार्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अब जब हम Family members के साथ बिजनेस स्टार्ट करने की बात करते हैं तो ये हम एज को ओनर्स भी बात कर सकते हैं। हो सकता है आपके कोई Family members जो हैं वो आपके साथ बिजनेस को को ओन करें, या दूसरी पॉसिबिलिटी बहुत सारे केस में ये भी होती है कि आप बिजनेस स्टार्ट करें और अपने कुछ Family members को उसमें आप एम्प्लॉय करें अपने साथ में। तो सबसे पहला सवाल तो होता है कि भाई ये काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, और दूसरा सवाल ये उठता है कि अगर करना चाहिए तो किस तरीके से करना चाहिए ताकि आपकी जो रिलेशनशिप है वो भी स्मूथली चलती रहे और आपका जो बिजनेस है वो भी सफ़र ना हो कभी भी। तो देखिए, जब कभी भी हम Family business की बात करते हैं तो यहाँ पर जो डिफरेंट पार्टीज हो सकती हैं वो आपके भाई भी हो सकते हैं, बहनें हो सकती हैं, माता-पिता हो सकते हैं, बच्चे हो सकते हैं, कजन्स, इनफैक्ट पति-पत्नी भी हो सकते हैं आप आपस में। तो यहाँ पर जो फ़ायदा होता है सबसे बड़ा Family business का जो मैंने देखा है वो ये होता है कि जब कभी भी आपको अगर कोई एक इमीडिएट बैकअप चाहिए होता है तो आपके पास हमेशा कोई ना कोई ट्रस्टवर्दी इंसान होता है जो कि आपको ये बैकअप प्रोवाइड कर सकता है, बशर्ते आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो, आपके रिलेशनशिप्स अच्छे हों और जैसा कि मैंने आपसे कहा आपको एक दूसरे के ऊपर विश्वास हो। लेकिन देखिए, होता क्या है कि जब हम बिजनेस स्टार्ट करते हैं उस समय तो एक्साइटमेंट बहुत सारी होती है, विश्वास भी होता है हमें और हमारा मन भी बहुत होता है कि चलो ठीक है इस बिजनेस को हम बड़ा करेंगे। लेकिन ओवर द टाइम कहीं ना कहीं ऐसा हो जाता है कि कुछ चीज़ें हमें एक दूसरे की अखरने लगती हैं, चाहे एज को ओनर्स हों चाहे एज एम्प्लॉयज़ एंड ओनर्स हों। तो ओवर द टाइम जब ये चीज़ें हमें अखरने लगती हैं तो फिर क्या होता है, फिर होता ये है कि धीरे-धीरे करके हम उन बातों को अपने मन में पाल लेते हैं और धीरे-धीरे करके वही झगड़े का रीज़न बन जाती हैं और अल्टीमेटली ना रिलेशनशिप बचता है, ना Family बचती है और ना बिजनेस बचता है। अब इस सिचुएशन से अगर आपको बचना है तो आपको क्या करना चाहिए? ये देखिए, काफ़ी अगर इंटेलिजेंटली आप इनिशियली, अ, शुरू से इसके ऊपर स्टेप्स लें तो इस काम को आप काफ़ी हद तक संभाल सकते हैं इस सिचुएशन को, राइट। और एक बात समझ के रखिए कि ये सिचुएशन हर बिजनेस में जो कि Family business होता है वहाँ पर कभी ना कभी ज़रूर आती है। इसलिए ये समझने की गलती हमें करना कि ये हमारे साथ नहीं होगा, ये सबसे बड़ी गलती है। बिकॉज जिस मोमेंट हम ये सोच लेते हैं कि ये हमारे साथ नहीं होगा, उस मोमेंट हम वो जो हमें स्टेप्स लेने चाहिए थे शुरू से वो हम नहीं लेते और वही कारण बनते हैं इन झगड़ों का। ठीक है, तो अपने आज के इस वीडियो में हम यही बात करने जा रहे हैं कि वो कौन से स्टेप्स हैं जो कि आपको लेना चाहिए ताकि आपका बिजनेस भी स्मूथली चले और आपका जो फैमिली रिलेशनशिप है वो भी स्मूथली चले।
तो देखिए, यहाँ पर जो सबसे पहला काम आपको करना है वो ये है कि जब कभी भी आप अपने बिजनेस को स्टार्ट कर रहे हैं, भले ही एज को ओनर्स स्टार्ट कर रहे हैं या हो सकता है आप अपने किसी Family members को अपने साथ एम्प्लॉय कर रहे हैं, हमेशा चीज़ों को फॉर्मलाइज कीजिए। फॉर्मलाइज करने का मतलब क्या होता है? मतलब रिटन में काम कीजिए, हमेशा लिखित में काम कीजिए। अपनी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, जो ड्यूटीज़ हैं, सैलरी है, कॉम्पनसेशन है, ओनरशिप शेयर्स हैं, जो कोई भी चीज़ें आपके रिलेशनशिप में डिसाइड हुई हैं, आपके बिजनेस रिलेशनशिप में डिसाइड हुई हैं, उनको हमेशा हमेशा रिटर्न वर्क कीजिए। इसका फ़ायदा क्या होता है? इसका फ़ायदा ये होता है कि दोनों पार्टीज के दिमाग में काफ़ी क्लैरिटी होती है कि what to expect from this business, right? हम ज़बरदस्ती की अपनी जो पर्सनल एक्सपेक्टेशंस हैं वो बिजनेस में लेकर आना स्टार्ट नहीं कर देते हैं जब एक बार हम उस डॉक्यूमेंट को क्लियरली पढ़ लेते हैं तो, राइट? इसलिए हमेशा चाहे कोई सा भी रिलेशनशिप हो, अगर बिजनेस में इन्वॉल्व हो रहे हैं तो एक फॉर्मली रिटर्न वे में उसको कर लेना बहुत ज़रूरी होता है। कुछ डॉक्यूमेंट ज़रूर प्रिपेयर कीजिए। अब इसका एक और बहुत बड़ा फ़ायदा होता है, वो फ़ायदा ये होता है कि हमारा जो ट्रस्ट होता है एक दूसरे के ऊपर वो भी इस काम से इंक्रीज होता है, because हमको ये पता होता है कि इतना ट्रांसपेरेंटली हमने चीज़ें डिस्कस की हैं, तो यहाँ पर किसी भी तरह का किसी भी पार्टी के मन में कोई बुरा विचार नहीं है, राइट? कोई भी यहाँ पर किसी तरीके का जो एडवांटेज है, एक्स्ट्रा एडवांटेज है, वो लेने की यहाँ पर कोई कोशिश नहीं करने वाला है, राइट? तो ये जो भरोसा होता है, ये जब इंक्रीज होता है, इससे हमारे रिलेशनशिप्स भी बेटर होते हैं और इससे हमारा बिजनेस भी बेटर होता है। अब यहाँ पर जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि जब कभी भी आप Family Business स्टार्ट करें तो उस केस में हमें इसे बिजनेस की तरह ही ट्रीट करना है। Because देखिए, मैक्सिमम केसेस में होता क्या है कि जब हम एक Family Business स्टार्ट करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा जो एम्फेसिस होता है वो ज़्यादा Family की तरफ चला जाता है रादर देन द बिजनेस. और उस केस में हमारा जो बिजनेस होता है इन द लॉन्ग रन वो काफ़ी बुरी तरीके से सफ़र करता है। अब इस काम को आपको कैसे करना है? इस काम के लिए आपको सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखना है, वो ये है कि आपको किसी भी केस में बिजनेस में से ना तो किसी भी तरीके को अनफेयर एडवांटेज लेना है और ना ही कोई अनफेयर एडवांटेज देना है। ना एक्स्ट्रा वर्कलोड, एक्स्ट्रा बेनिफिट्स लेने की कोशिश कीजिए, ना देने की कोशिश कीजिए। अगर सिंपल सी इतनी क्लैरिटी, एक इतना सा प्रिंसिपल फॉलो करते रहेंगे तो आप देखेंगे कि आपका बिजनेस और रिलेशनशिप्स दोनों खुद ब खुद स्मूथली चलेंगे। इसी के साथ साथ एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए दो भाइयों ने बिजनेस मिलकर के स्टार्ट किया, दोनों को ओनर्स हैं अब तो यहाँ पर, दोनों को लगेगा कि भाई मैं भी बॉस, मैं भी बॉस, लेकिन यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कि आपकी जो मैनेजमेंट लाइंस हैं वो बहुत क्लियरली डिफाइंड हों। इसका मतलब ये है कि जो लोग आपको रिपोर्ट नहीं करते हैं उन्हें ना तो आप किसी तरह के ऑर्डर्स दीजिए, ना ही उन्हें रेप्रीमांड कीजिए।
अगर आपको लगता है कि यहाँ पर किसी तरीके के कोई प्रॉब्लम्स हैं तो उन्हें आप अपने जो को-ओनर हैं, आपके जो भाई हैं, आप उनके साथ डिस्कस ज़रूर कर सकते हैं, उन्हें फिक्स करने की कोशिश भी ज़रूर कर सकते हैं। लेकिन जब तक आपसे कहा ना जाए, जिन लोगों को, जो लोग आपको रिपोर्ट नहीं करते हैं, उन्हें आप किसी भी तरीके से ऑर्डर देने की या रेप्रीमांड करने की कोशिश भी मत कीजिए, बिकॉज इससे यहाँ पर दो तरीके की प्रॉब्लम्स होने वाली हैं। पहला, नंबर वन, यहाँ पर स्टाफ में आपके हमेशा कंफ्यूजन रहेगा कि किसकी बात मानूं, किसकी बात ना मानूं। एंड दूसरी चीज़, आपके जो सीनियर एम्प्लॉयज़ होते हैं उन्हें ये चीज़ पसंद भी नहीं आती है, राइट? तो आपके स्टाफ में अननेसेसरी उनका हमेशा मन खराब रहेगा इस छोटी सी चीज़ के कारण। लेकिन अगर आपकी जो मैनेजमेंट लाइन्स हैं वो काफ़ी क्लियरली डिफाइंड होंगी, जो आपके प्रोसेस हैं वो काफ़ी क्लियरली डिफाइंड होंगे, तो इस प्रॉब्लम को काफ़ी हद तक हैंडल किया जा सकता है। अब जो अगली इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती है इस तरह के बिजनेसेस को रन करने के लिए, वो होती है एक proper communication and reporting system. देखिए, जब आप बिजनेस स्टार्ट करेंगे, हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों को लगेगा कि यहाँ पर रिपोर्ट्स प्रोड्यूस करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कुछ इतना है तो है नहीं। लेकिन यकीन मानिए, इवेंचुअली ओवर द ईयर्स आपका जो बिजनेस है वो इस लेवल पे आने वाला है जहाँ पर आपको इस तरीके की रिपोर्ट्स प्रोड्यूस करनी भी पड़ेंगी और वो आपके बिजनेस की स्मूथ फंक्शन में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल भी होने वाली हैं। तो जितना शुरू से आप इस काम को कर लें उतना ज़्यादा अच्छा, बिकॉज उस तरीके का आप एक कल्चर डेवलप कर लेंगे अपनी कंपनी में, राइट? तो अब देखिए, इस तरीके की जो वीकली मीटिंग्स होती हैं या जो इस तरीके की मंथली रिपोर्ट्स होती हैं, जब हम इनको डिस्कस करने बैठते हैं तो उसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। वो फ़ायदा ये होता है कि हमारी जो कंपनी होती है उसमें एक ट्रांसपेरेंसी हमेशा रहती है। हर पार्टी को पता होता है कि हम किस डायरेक्शन में जा रहे हैं, जो भी बात हम कर रहे हैं वो हम क्यों कर रहे हैं। अगर किसी के मन में कोई प्रॉब्लम्स हैं तो उसके सॉल्यूशंस भी वहीं के वहीं निकाले जा सकते हैं। एंड उसका सबसे बड़ा जो फ़ायदा होता है वो ये होता है कि किसी भी तरीके के कोई भी डाउट्स, कोई भी टेंशन्स वो ब्रू अप नहीं होते हैं मन में, राइट? तो जब वो चीज़ें ब्रू अप नहीं होती हैं तो जाकर के वो आगे बड़ी प्रॉब्लम्स भी नहीं बनती हैं, उनके सॉल्यूशंस वहीं के वहीं हो जाते हैं। अब यहाँ पर जो अगली इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आप अपने बिजनेस में हो सकता है अपने कुछ कजन्स को हायर करें, बच्चों को हायर करें या आपके कोई और रिलेटिव्स वहाँ पर हो सकते हैं, लेकिन जस्ट बिकॉज आपके साथ उनका एक रिलेशनशिप है, इसके कारण ना तो उनके साथ बहुत ज़्यादा टफ होइए, ना उनके साथ लीनियंट होइए। इसका मतलब ये होता है कि चाहे प्रमोशंस हो, सैलरी इंक्रीमेंट्स हो, एनकरेजमेंट्स हो या फिर भले ही डांट क्यों ना हो, उनको उसी तरीके से मिलनी चाहिए जो कि बाकी के स्टाफ को मिलती है, ना उससे ज़्यादा ना उससे कम, राइट? मैंने दोनों चीज़ें आपसे यहाँ पर कही हैं, ना उनके साथ बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाइए, कड़क हो जाइए, और ना ही उनके साथ लीनियंट हो जाइए। उनको वही ट्रीटमेंट दीजिए जो आप बाकी के स्टाफ को देते हैं, राइट? इसमें उनका भी भला होगा, स्टाफ का भी भला होगा, एंड जब सबका भला होगा तो ओवरऑल आपके बिजनेस का, आपकी कंपनी का यहाँ पर भला होने वाला है।
इसी के साथ साथ अगर Family Business है तो एक चीज़ से आपको ज़रूर आगाह करूँगी, वो ये है कि आप किसी को भी जब यहाँ पर हायर कीजिए तो आप उन्हें based on the skill hire कीजिए, बेस्ड ऑन द रिलेशनशिप नहीं, बिकॉज़ ये काम करने की जगह है। तो आपको यहाँ पर कोई एक्सपेक्टेशंस फुलफिल नहीं करनी है, आपको यहाँ पर स्किल देखनी है। तो देखिए ओवरऑल बात यही है कि Family Business नो डाउट एक बहुत अच्छा प्रपोजिशन होता है, बिकॉज़ यहाँ पर जो सबसे अच्छा चीज़ होती है वो ये होती है कि आपको जिस समय एक ऑनेस्ट, एक ट्रस्टवर्दी बैकअप की इमीडिएटली ज़रूरत होती है वो आपके पास हमेशा होता है। लेकिन इंपॉर्टेंट साथ के साथ ये भी है कि आप उस रिलेशनशिप को, उस बिजनेस रिलेशनशिप को एंड पर्सनल रिलेशनशिप को, दोनों को बना के रख पाएँ ओवर द ईयर्स, सालों साल, जब ताकि आपका बिजनेस भी अच्छी तरीके से चले और आपका Family भी अच्छी तरीके से चले। With this I sincerely hope कि मेरा ये आज का वीडियो आप लोगों की लाइफ में कोई ना कोई वैल्यू ऐड जरूर करेगा। अगर आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, अगर इसी तरीके के और वीडियोस देखते रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।